मानो जैसे अभी शुरू हुआ था इसके 6 महीने निकल गए पता ही नहीं लगा इसी तरह से 6 महीने और निकल जाएगे और 24-22 एंड हो जाएगा 23 इसी तरह से शुरू होगा वो भी इसी तरह से एंड हो जाएगा और ऐसे साल निकलते रहेगे पर अगर वक्त के साथ साथ महनत नहीं की जिन्दगी के एक-एक महीने एक-एक सप्ता एक-एक दीन और एक-एक घंटे की वैल्यू नहीं की तो साल के साथ साथ जिन्दगी आदी निकल जाएगे पता ही नहीं लगेगा एक ऐसा वक्त भी आ जाएगा पता ही नहीं लगेगा कि जब हम सोच रहे होगे कि यार मैं बहुत कुछ कर सकता था लेकिन उस वक्त सिर्फ पच्छतावा होगा और अदूरे सपने होगे उस टाइम माइन चलेगा कि यार ये कर सकता था वो कर सकता था एक कामियब इनसान को अगर देखने जाये तो उसने क्या किया होता है जिस वधासे वो कामियब है क्योंकि वो वक्त को काबू में कर लेता है उसका time management बड़ा strong होता है वो टालता नहीं है वो overthinking में फस्ता नहीं है उसे वक्त को काबू में करना आता है उसे अपना जीवन का एक-एक मिनट कंटोर करना आता है उसके हाथ में उसका कलेंडर होता है जिन्दगी का देखो मज़ा आता है तब काम करने में दिक्कत नहीं होती है तब टाइम अच्छे से यूज कर लेते हैं काम करने में मज़ा आ रहा है, रिजल्ट्स मिल रहे है अच्छा वक्त चल रहा है, तब तो मोटिविशन की जरूती क्या है तब तो गंटो-गंटो काम कर लेते हैं सीखना तो हमें ये है न कि एकदम खाली फील हो एक परसेंट भी मन आ हो काम करने का तब काम कैसे करें तब टाइम को कैसे मैनेज करें तब एक-एक मिनट का यूज कैसे करें तब टाइम को वेश्ट कैसे ना करें बस यही जाने के आज इस वीडियो में तच्छलों आप जानते हैं जिन्दगी को कंट्रूल कैसे करें आपके आने वाले हर एक मिनट को कंट्रूल कैसे करें क्योंकि अगर मिनट कंट्रूल में आगे तो घंटे कंट्रूल में आजाएगे दिन आजाएगा, हफ़ते आजाएगा, महीने आजाएगे, साल भी आजाएगे और इस तरह से पुरी जिन्दगी गंट्रूल में आजाएगे आपके हाथ में होगा कब आपको कौन सा काम करना है आपको खुद पर डाउट नहीं होगा कि मैं कर पाऊगो या नहीं क्योंकि आपको पता होगा कि आपको कौन सा काम करोगे आप कैलेंडर फॉलो कर रहे होगे और आप कर दोगे मैं आपको एक मैथड बताने मालओ जिसे मैंने खुद यूज किया है इस वीडियो की स्क्रिप्ट को लिखने के लिए इस मैथड का नाम है पॉमोडोरो टेक्निक भागना मत सुन के नाम मुझे पता आपको अलड़ी पता है लेकिन आपको इस थरीके से नहीं पता है और अगर पता है तो यूज क्यों नहीं कि अब तक क्योंकि अगर आपने Pomodoro को अच्छे से apply करा होता और जिन्दगी में फोड रहे होते हैं अगर तो इस वीडियो पे click नहीं करता है फुल चीज पता होना और लगाता उसको apply करना दोनों में फरक है Pomodoro के बारे में मैंने पहली बार सुना था जब मैं ब्लॉगिंग किया करता था आज से 7-8 साल पहले मैंने सुना था इसके बारे में लेकिन मैंने भी बहुत लेट इसको आजमाया Pomodoro मेथड को Francesco Sirilio ने 1980 में बनाया था मैंने इसके बारे में आपने YouTube वीडियो में बात भी कर रही है लेकिन अब काफी सीरियस तरीके से मैं इसे अपनी लाइफ में apply भी कर रहा हूँ और आपकी लाइफ में भी apply कर वाँगा इस टेक्निक को समझानी के लिए बात करते हैं मैंने Elon Musk की जो कि multiple बड़ी-बड़ी companies successfully run कर रहे है जैसे कि Tesla, SpaceX, Hyperloop ऐसे और बड़ी companies और इसके अलावा दूसरी company खरीदने में ध्यान देते हैं वो अलग तब भी सब अच्छे से manage करते हैं और यह बताते हैं कि यह 8200 hours a week work करते हैं 80-100 गंटे 7 दिन में काम करते हैं लोग हैरान हैं यह इतनी companies में काम इतने अच्छे तरीके से कैसे कर पाते हैं तो इनका कहना है कि वो time blocking technique को यूज करते हैं जिसे time boxing भी कहते हैं जिसमें किसी काम को या किसी task को एक time slot में बांध दिया जाता है कि इस time को इतने बज़े से इतने बज़े करना है इतने गंटे में करना है इतने minutes में करना है उसको time दे दिया जाता है जिसमें उसके अलावा दूसरा काम नहीं किया जाता है और जब वो time खतम हो जाता है समाप्त हो जाता है तब उस काम को बीच में ही छोड़ कर गए दूसरी slot को start कर दिया जाता है जो दूसरा काम है, इसलिए इसका नाम भी time blocking है, time block हो किया, इसमें यही काम करना है, time खतम दूसरा काम उसमें वही काम करना है, इसमें एक तो कोई काम miss होता नहीं है, दूसरा इसमें focus बड़ा अच्छा बना रहता है, क्योंकि आपको बागी के task के चिंता नहीं होती है, क्यो कि ये काम करना है, आप कुछ नहीं करना है, जो है वो यह है, 25 मिनट देना है मैं अब जिन लोगों को नहीं पता है Pomodoro क्या है, एक paragraph में समझ जाओगे आप, Pomodoro टेक्निक में आप 25 मिनट बिना distraction काम करते हो, आप decide करते हो कि आपको 25 मिनट बैड करके यही काम करना है, और मुजिक लगा लेते हो, फोकस वाला मुजिक लगा लेते हो, शान्ती में आप 25 मिनट देते हो, सिर्फ उस काम को, 25 मिनट के बाद में आप 5 मिनट का ब्रेक लेते हो, फिर 5 मिनट के ब्रेक के बाद में आप 25 मिनट फिर से काम करते हो, फिर 5 मिनट का ब्रेक लेते हो, 25 और 5, एक Pomodoro हुआ 30 मिनट का ऐसे चार बार करती है तो दो घंटे हो जाता है और दो घंटे इस तरह से देने के बाद में आप एक बड़ा ब्रेक ले सकते हो 20 मिनट का 30 मिनट का अब इसमें होता यह है कि जैसे ही आप एक Pomodoro कंप्लीट करोगे यानि कि 25 मिनट कंप्लीट करोगे और पांच मिनट का ब्रेक लोगे तब आप चाहोगे कि जल्दी से जल्दी यह पांच मिनट खतम हो मुझे अगले Pomodoro में जाना है आपको एक मज़ा आएगा क्योंकि आपने कुछ अचीव करा है काम करके एक फिलिंग आई है कुछ करा है मैंने और वो आपको फिर से अचीव क आपको एक लक्षे मिल जाएगा कि मुझे आज 8 Pomodoro कम्प्लेट करना है आपको एक टागेट मिल जाएगा गेम में क्यों होता है गेम में मजा क्यों होता है गेम में सबसे यहादा मजा था पाता है जब टागेट मिलता है वरना इंट्रेस्टिंग गेम भी बोरिंग हो जाता है जब टागेट नहीं होता उसमे जब आप Pomodoro कम्प्लेट करोगे आपको happiness वाली feeling मिलेगी कुछ हासिल कर दिया ऐसा लगेगा सबसे बेकार कब लगता है जब टाइम को वेश्ट करते हैं और टाइम को बहुत छांदर तरीके से यूज़ करते हैं तब कैसा लगता है क्यार मज़ा आ गया है इसी तरह से और करना है तब Pomodoro में ही होगा आप फिर से करना चाहोगे और क्यों इतना focus बन जाता है Pomodoro में उसका कारण है आप अपने आ पांच मिनट बचे है इस काम को में कर रहा हूं आपको वक्त जाता हूँ नजर आता है इससे आपको urgency समझ आती है क्योंकि आपको 25 मिनट खतम होते नजर आते हैं सोचो कोई आपको काम दे कोई टास्क दे और साथ में वक्त भी दे कि आपको इतने वक्त में ही करना है तब आपका focus जादा होगा या कोई आपको काम दे और वक्त बताए ना तब आप टालोगे लाइफ में टाइम जरूरी है कि इसको इतने टाइम में कटम करता है सोचो आपकी लाइफ में ऐसे कितने काम है जो आपको लगता है कि कोई दूसरा आपके सर पर गंद रखे और आपसे करवा है तो आप कर दोगे पर वैसे बीना प्रेशर आप काम नहीं करोगे कोई प्रेशर दे तो कर दोगे कोई टाइम दे कि आपको इतने टाइम में करने तो आप कर दोगे लेकिन वैसे नहीं करोगे जबकि पता है कि वो काम आपकी जिंदगी का सबसे इंपोर्टन काम है पता है कि ये करूगा अलगात तार में है तो मेरी जिंदगी बदल जाएगी, मेरे सपने पूरे हो जाएगी लेकिन नहीं करते हैं क्योंकि सिस्टम नहीं बनाया है, सिस्टम किसे बनेगा पॉमडोर से पॉमडोरा मैथड में एक्सेकली यही हो रहा होता है मेरे पास 25 मिनट है, मुझे काम करना आई है बस 25 मिनट में मुझे और कुछ ही नहीं करना है मेरा थ्यान automatically इसमें लग जाते है मेरे दिमाग में दूसरा खयाल आता ही नहीं है क्योंकि मुझे पता है कि अभी break आएगा तब सोचेगे उसके बारे में टागेट की जरूत होती है और motivation मिलता है जब हमें कुछ होता हुआ देखता है Pomodoro से आपको कुछ होता हुआ देखेगा टाइम के साथ खेल रहे होगे आप जब आप 25 मिनट में अपने आपको पूरा उस काम के लिए सौप दोगे आप पूरी तरह से तल्लीन हो जाते हो उस काम के लिए और जब अलाम रिंग होती है तब आप उस 5 मिनट के ब्रेक में एंजोय कर रहे होते हो क्या आपने कुछ करा आपको सेंस ओफ अच्छीमेंट वाली फील आएगी यानि डूपामीन रिलीज होगा हैपिनेस हामों रिलीज होगा आपको मज़ा आएगा पर मोर्डोर मेथड क्यों इतना एफेक्टिव है ये समझानी के लिए मैं आपको मोटिवेशन की साइन्स समझाता हूँ मोटिवेशन का सुत्र समझाता हूँ पीयर सिस्टिल ने अपनी बूग इसका मतलब यह है कि आपको कोई भी काम करने का मन होता है या नहीं होता है उसके बीचे का कारण ये सुत्र होता है इसको मैं और आसान करता हूँ जब आप नीचे की वैल्यू इंपल्सिवनेस और डिले को कम करते हो तब आपको किसी काम को करने की इच्छा और जदा बढ़ जाती है कैसे आपका एक साल बाद एक्जाम है अब क्योंकि वो एक साल बाद है तो डिले ज़्यादा है तो उस काम को करने का इतना ज़्यादा मन नहीं होगा और अगर आपका एक सबते बाद ही टेस्ट है तो आपके बढ़ने की motivation ज़्यादा हो जाएगी भले वो stress वाली motivation हो फिर बात करता है expectancy और value के जिसे बढ़ाना होता है जब value बढ़ते है motivation बढ़ता है आप किसी काम की value जब ज़्यादा करते हो तो motivation बढ़ावा होता है अगर आपको पता है कि आपके काम से कोई काम है उससे किसी इंसान की जिन्दगी बदल सकती है या फिर दुनिया में बहुत बढ़ा बदलाव आ सकता है तो उसको करने की motivation बहुत ज़्यादा होगी और अगर आपको रगता है कि ये काम करके क्या ही हो जाएगा तो motivation उसकी काम होती है उसकी बाद में फिर आता है expectancy आपके किसी काम को करने की motivation सबसे ज़्यादा तब होती है जब आपको बता होता है कि वो काम आप करीदोगे उस काम की होने के chances बहुत ज़्यादा होता है जैसे कि अगर आपको मैं कहूँ कि आपको एक पेच पढ़ना इस किताब का आप पढ़ सकते हो easily और उसको पढ़ने के बाद में आपको 10,000 रुपे मिलेगे तो आप पूरे motivation के साथ में उस पेच को पढ़ोगे और अगर आपको दूसरी तरफ का जाए कि आपको 20 किताबे पढ़नी है 500-500 पेचस की और बहुत टफ किताबे है और वो पढ़ोगे तो उसके बाद में आपको 1,000,000 रुपे मिलेगे तो उसके होने के chances थोड़े से tough है तो motivation कम होगी तो अगर आप अब motivation की इस equation को समझ चुकी हो तो आपको अब लगेगा कि Pomodoro आपकी help करता है motivation को बढ़ाने में motivation की equation की according expectancy और value को बढ़ानी होती है और impulsiveness और delay को कम करनी होती है 25 मिनट बैट करके आपको कोई काम करना है यह आपके लिए आसान है यानि कि expectancy बढ़ गई फिर आता है value तो of course आपके सपने है आपकी जिंदगी में कोई फरक आएगा अगर आप उस काम को करोगे तो value बढ़ गई अब impulsiveness को कम करना है यानि कि आप कितने distract होती हो वो कम हो जाएगा pomodoro से क्योंकि आप 25 मिनट तली नोगर काम करोगे पूरे गुस जाओगे उसके अंदर फिर last में आता है delay को कम करना pomodoro से आप delay को कम कर चुकी हो आपको लगता है कि 25 मिनट बाद ही कुछ होगा 25 मिनट बाद में आपको एक feel आईगे कि आपने कुछ कर दिया कुछ अचीव कर दिया जिसकी बाद में आप फिर से 25 मिनट चाओगे कि आप काम करो pomodoro इस तरह से apply हो रहा है motivation की उपर अगर आपको motivation के equation से इससे समझ नहीं आई है तो आप इस वाले पार्ट को फिर से देख सकते हो पर मैं आपको बता दू कि आपको किवल pomodoro समझना है और इससे apply करना है pomodoro के फाइदे इतने effective नहीं लग रहा है कोई बात नहीं एक बार कर लो आपको फाइदे live दिख जाएगे